नमस्का विद्याती मित्र होए जुकेशन अब एमिज में आपका स्वागत है तो आज का आमार रोपिक है चाप्टर वाइज वेटेज फॉर मस्टी सीटी ट्वीटी ट्वीटी वन में क्लास 11 से कौन सा चाप्टर कितने मास को पूचे जाएगा कि कांसे चाप्टर पर कितने क्वीशन्स पूचे जाएगे वह हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो वीडियो को इन तक जरूर देखे और अगर चैनल पर पहलिपार आ था चैनल को सبस्क्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करने के बाद जो बाजो वाली बैल आइकन है उसके उपर क्लिक करके All पर क्लिक कीजिए ताकि सबी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन से वो आपको हमेशा मिलती रहे तो जो लिए स्टार्ट करते हैं क्लास 11 की फिजिक्स से तो आप आपम देख सकते हैं 11 फिजिक्स वेटेज यहाँ पर हैं आपके क्लास 11 के टपिक्स उसके बाद यहाँ पर हैं एप्रोक्स वेटेज त्वर्ट जो चाप्टर है motion in plane उसका जो वेटेज है वो है one qwestion इस चप्टर से सिफ एक ही question आपको बूचा जाएगा उसके बाद जो second chapter है laws of motion उस चप्टर से आपको maximum two questions पूचे जा सकते है ठीगे इसके बाद जो third chapter है वो एक gravitation gravitation से आपको सिफ एक ही question आ सकता है ठीगे उसके बाद जो four chapter है वो है thermal properties of matter ठीक है thermal properties of matter उससे आपको एक ही question पूचे जाएगा उसके बाद जो fifth chapter है वो है sound sound से आपको एक ही question पूचा जा सकता है एप्रोप्स क्यों बताया मैंने क्योंकि वो previous year questions के basis पर आमने ये बनाया है ठीक है उसके बाद question sorry chapter जो six है optics उसके उपर maximum two questions पूचे जा सकते हैं उसके बाद जो chapter 7 है electrostatics electrostatics के उपर आपको एक ही question पूचा जा सकता है और जो semiconductor chapter है उसके उपर एक question पूचे जा सकता है आप पूचेंगे कि सिर्फ एक दो questions क्यों पूचे जा सकते हैं क्योंकि आपको पता ही होगा class 11 का जो weightage है class 11 का जो weightage है वो weightage है सिर्फ 20% ठीके सिर्फ 20% class 11 का weightage है और class 12 का जो weightage है class 12 का जो weightage है वो है 80% ठीके 80% class 12 का weightage है तो 20% में थोड़े ही questions पूचे जाएंगे क्योंकि हर चाप्टर में एक ही questions 20% में बन सकता है और 80% questions class 12 से है इसलिए सिर्फ एक ही या फिर दो questions class 11 में एक ही सभी चाप्टर से पूच जाएंगे ठीके तो class 12 physics का जो weightage है वो हम आप देखते हैं ठीके तो जो color है वो मैं यहापर change करता हूँ सो 12 physics weightage यहाँ पर है आपके topics और यहाँ पर है आपका approach weightage यानि number of questions तो फर्स चाप्टर है rotational dynamics उसके उपर तीन questions आपको पूचे जा सकते हैं ठीके जो second chapter है वो है mechanical properties of fluids उसके उपर भी तीन questions आपको MATCET 2021 के लिए पूचे जा सकते हैं इसका weightage है three questions देन जो third chapter है हो है KTJ and radiation उसके उपर भी तीन questions आपको पूचे जाने वाले हैं और जा सकते हैं जो four chapter है हो है thermodynamics thermodynamics में आपको तीन questions पूचे जाएंगे ठीके और उसके बाद जो fifth chapter है हो है oscillations उसके उपर भी आपको दो questions पूचे जाने वाले हैं देन जो six chapter है वो है superposition of waves उसके उपर आपको दो questions पूचे जाएंगे देन जो seven chapter है wave optics उसके उपर आपको तीन questions पूचे जाएंगे और जो electrostatic chapter है उसके उपर आपको तीन questions पूचे जाएंगे ठीके और जो बागी के next chapter से class 12 physics के वो हम आप देखते हैं तो 12 physics weightage यहापर आपके topics जो की बज़े हुए है और यहाप पर approach weightage मतलब number of questions तीके तो nine chapter जो है वो है current electricity उसके उपर दो questions आपको पूचे जा सकते हैं उसके उपर जो 10 chapter है उसका नाम है magnetic field due to electric current तीके उसके उपर भी तीन questions आपको पूचे जा सकते हैं उसके बाद जो chapter 11 है magnetic materials उस उसके उपर आपको एक ही questions पूचा जा सकता है उसके बाद जो 12 चाप्टर है electromagnetic induction EMI उसके उपर तीन questions पूचे जा सकते हैं धेन 13 नमर का जो chapter है वो है AC circuits उसके उपर भी आपको तीन ही questions पूचे जा सकते हैं धेन जो 14 नमर का chapter है dual nature of radiation and matter उसके उपर आपको दो questions पूचे जा सक सकते हैं और structure of atom and nuclei जो 15 नमबर का चाप्टर है उसके उपर आपको तीन questions पूचे जा सकते हैं और जो semiconductor device है उसके उपर एक equation पूचा जा सकता है ठीके उसके बाद next देखते हैं नेक्स्ट आपका chemistry chemistry का weightage ठीके यहाँ पर मैं color change कर देता हूं ओके सो 11th chemistry weightage ठीके यहाँ पर आपके topics है और यहाँ पर आपका approach weightage मतलब number of question तो first जो चाप्टर है सम basic concept of chemistry उससे आपको सिफ एक ही question आएगा देन structure of atom से भी एक ही question आएगा थर्ड chemical bonding से भी आपको एक ही question आएगा उसके बाद जो redox reaction से उससे भी आपको एक ही questions आएगा उसके बाद 5th जो चाप्टर है element of group 1 and 2 उससे भी आपको एक ही question आएगा उसके बाद state of matter से भी एक ही questions आएगा देन 7th जो चाप्टर है adoption and collides उससे आपको भी एक ही question पुछ जाएगा और जो GOC यानि general organic chemistry और hydrocarbon से उससे आपको एक ही question क्यों क्यों क्या आपको पता ही है class 11 का weightage है class 11 का weightage सिर्फ 20% है ठीक है और class 12 का जो weightage है वो 80% है ठीक है तो previous years में जो weightage था उसी हिसाब से आपने ये बनाया है then next देखते है हम class 12 weightage of chemistry ठीक है तो यहाँ पर color जो है वो यह आपर में change करता हूं ठीक है तो 12th chemistry weightage यहाँ पर आपके topics class 12 के chemistry के यहाँ पर approach weightage यानि number of questions जो फर्स चाप्टर है वो है solid state उससे आपको तीन questions पूचे जा सकते है उसके बाद जो second chapter है चाप्टर है वो है solutions उससे आपको तीन questions पूचे जा सकते है third chapter ionic equilibrium दो questions four chapter chemical thermodynamics ठीक है spelling mistake है यहाँ पर ठीक है 10 questions then fifth chapter है electrochemistry उससे भी दो questions then six chapter chemical kinetics उससे दो questions और element of groups 16 17 18 उससे चार questions यह थोड़ा important है mark करो क्योंकि high weightage topic है यह उसके बाद transition and inner transition element उससे भी तीन questions ठीक है तो जो बचे हुए चाप्टर से वह हम देखते हैं so 12 chemistry weightage topics यहाँ पर आपके और approach weightage ठीक है so chapter number 9 coordination compounds उससे दो questions आ सकते हैं उसके बाद 10 halogen derivative से भी आपको 15 questions आ सकते हैं इसका वेटेश है 3 questions उसके बाद 11 alcohol phenol and ethers 3 questions 12 aldead ketones and carboxylic acid 3 questions 13 amines 4 questions then again star because high weightage topic ठीक है उसके बाद 14 biomolecules only one questions introduction to polymer chemistry दो questions green and nano chemistry one question ठीक है उसके बाद जो maths का weightage है class 11 का वह हम देखते हैं ठीक है तो I have to change the paint color okay so 11 mathematics weightage यहाँ पर आपके topics यहाँ पर number of questions so first trigonometry equation second state line equation third circle के उपर भी एक equation probability पर भी एक equation functions पर भी एक equation continuity का weightage एक equation है complex number का weightage एक equation है और permutation and combination का भी weightage एक है ठीक है आपको पता है class 11 से सिर्फ 20% weightage है class 11 का और class 12 का weightage है 80% ठीक है 80% ओके उसके बाद next class 11 के जो बाके के दो टोपिक से लिमिट्स उसका भी weightage है one question और 10 जो चाप्टर है measure of dispersion उसका भी एक ही question का weightage है then next class 12 mathematics weightage टोपिक से आप पर आपको दीखने को मिलते हैं उसके बाद कि लिए पर अप्रोक्स वेच मतेमेतिकल किवराथ लाईट्टी के डिली सेslाएans खुत्योंस तीन क्वेचिन्ख लिए बाद्टोधां ऒगा नीच्टर पर दोखुत्पेंग क्योंकि हाई वेटेज टॉपिक है उसके बाद लिनियर प्रोग्राइमिंग वन क्वेश्चन एंड डेरिवेट यूज त्री क्वेश्चन ठीक है जो पाके के क्लास 12 के मैंतमेटिस के जो टॉपिक से वह हम आप देखते हैं रपिक स्थाइज सेट यू रड गमाल टीक वस तर व क्वेश्चन एंड टीवेशन थेखिचैंट क्यों सिंच पर टीठीक वेश्ट40 पर पिक विक त्रिवलेटि डिस्ट्रिपुशन दो क्वेस्चन्स और बायों के हैं वो भी मैं आपको प्रवाइड कर दूँगा अगर आपको वह चाहिए तो नीचे description box में, sorry, comment section में बताईए, description box में मैं वो upload कर दूँगा, उसके लिए separate video नहीं बना सकता में ठीके, तो description box में में सब जो bio के weightage है, वो भी डाल दूँगा, अगर आपको चाहिए तो so thank you for watching, ठीके okay thank you for watching, please subscribe to our YouTube channel education hub image, channel को subscribe कीजिए, और यह जो वीडियो है, वो अपने हर फ्रेंज के साथ share कीजिए, WhatsApp पर कीजिए, टेलिग्राम पर कीजिए, और चानल को subscribe करने के बाद, और पर ज़रूर क्लिक कीजिए, धन्यवाद